Hello six fifth class good morning आज हम करेंगे question number two exercise two point six ठीक है? तो क्वेश्चन क्या है? Find the dividend if divisor is equal to two hundred thirteen तो हम पहले लिख लेते हैं, हमें क्या दिया है? Divisor is equal to divisor बोलो डिवाइजर बोलो your wish then quotient is equal to four thousand three hundred sixty seven and last में आपको दिया है रिमाइंडर जो कि कितना है? सिक्सटी सेवन ठीक है, और हमें क्या निकालना है? डिवाइडर निकालना है। तो हम कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? हम सबसे पहले लिखेंगे फॉर्मूला तो फॉर्मूला क्या होता है? Dividend is equal to divisor into into मतलब मल्टीप्लाई फिर क्वेश्चन प्लस रिमाइंडर तो ये हमारा फॉर्मूला होता है। ठीक है? इसका मतलब क्या है कि अगर हम जो भी हमारा डिवीज़र होता है उसकी मल्टीप्लाई क्वेश्चन से करें और जो आंसर आएगा उसमें 67 को प्लस करेंगे तो हमारा क्या निकल जाएगा? डिवाइडेंट निकल जाएगा। कैसे निकालेंगे इसको देखो, is equal to लिखा, डिवीज़र कितना दिया है बच्चे? 213 मल्टीप्लाई क्वेश्चन कितना है बेटा? 4367 और उसके बाद रिमाइंडर के आगे क्या लगाना है? प्लस सिक्सटी सेवन। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है? इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है? तो हम कैसे मल्टीप्लाई करेंगे? करना आता है ना आपको कैसे? Four thousand three hundred sixty seven into two hundred thirteen, okay? तो थ्री सेवन जा twenty one, one carry two, three six जा एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ज़ीरो हो गया, कैरी टू, थ्री थ्री जा नाइन और टू इलेवन, ओके? थ्री फोर जा ट्वेल्व और वन थर्टीन। अब वन से करेंगे तो सारी डिजिट वही आ जाएगी, क्योंकि वन से हम जब भी किसी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वो नंबर एज अ प्रोडक्ट आ जाता है। तो वन थ्री जा थ्री, वन फोर जा फोर। एक चीज़ ध्यान रखना है, नंबर के नंबर, नंबर के नीचे नंबर प्लेस करें, ठीक है? अब क्या आ जाएगा? दो मल्टीप्लाई के साइन, टू सेवन जा फोर्टीन, कैरी वन, टू सिक्स जा ट्वेल्व और one thirteen, carry one, two three जा सिक्स और वन सेवन, टू फोर जा एट, ओके? अब क्या करेंगे बच्चे? अब हम इसको ऐड करेंगे। वन सेवन सिक्स और फोर टेन और one eleven, three three nine, sorry three three six three nine और वन टेन, कैरी वन, फोर और वन फाइव और वन सिक्स और सेवन थर्टीन, कैरी वन, एट और वन नाइन, ठीक है? तो ये हमारा क्या आ गया बच्चे? ये हमारा इन दोनों का प्रोडक्ट आ गया। तो अब हम क्या लिखेंगे?
Is equal to nine three zero one seven one. अब हमें क्या लिखना है? प्लस सिक्सटी सेवन तो अब हमें इसमें क्या करेंगे? सिक्सटी सेवन को प्लस कर देंगे, ठीक है? तो अब हम क्या करेंगे? हम लिखेंगे nine three zero one seven one plus sixty seven. तो कितना आ गया? सेवन और वन एट, सेवन और सिक्स थर्टीन और वन कैरी तो वन और one two zero nine nine three zero two three eight. तो ये हमारा आंसर आ गया। तो अब हम क्या करेंगे? इसके आगे हम ये आंसर लिख देंगे nine three zero two three eight. Okay? <clears throat> इसी तरीके से बेटा ये सारे क्वेश्चन होंगे, बी क्वेश्चन, सी क्वेश्चन और डी क्वेश्चन। तो आपको क्या करना है? ये एज आ होमवर्क करना है, ठीक है? इसके बाद हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? Third question. A packet can hold three twenty two pencils. इसका मतलब है एक पैकेट है, ठीक है, उसमें कितनी पेंसिल, एक पैकेट में कितनी पेंसिल आती है? Three hundred twenty two pencil. तो वो कहता है ऐसे कितने पैकेट होंगे, ठीक है, जिसमें इतनी सारी पेंसिल्स आएंगी, कितने पैकेट्स होंगे जिनमें इतनी पेंसिल आएंगी। तो एक पैकेट में कितनी पेंसिल? Three twenty two pencil. तो हम क्या लिखेंगे? ये है हमारा थर्ड। तो पेंसिल इन वन पैकेट। तो वन पैकेट में बच्चे कितनी पेंसिल है हमारे पास? है थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू। तो हमें क्या करना है? आप कहता है कितने पैकेट्स चाहिए होंगे, तो हम क्या लिखेंगे? Number of packets required to pack, कितनी पेंसिल है? Three one comma double seven comma one seven four pencils. तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जितनी भी पेंसिल्स हैं three one double seven one seven four को डिवाइड कर देंगे किससे? थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू से। ओके, तब हम क्या करेंगे, three hundred twenty two divide करेंगे three one seven seven one seven four. अब ये कितना डिजिट का नंबर है बच्चे? ये थ्री डिजिट का नंबर है, वन टू थ्री। और यहाँ पे कितनी है? One two three four five six seven, seven digit का नंबर है। तो पहले हम कितना लेंगे, यहाँ पर थ्री है तो यहाँ पर भी थ्री है, ठीक है। ये नंबर क्या है बच्चे? थ्री हंड्रेड ट्वेंटी टू। और ये नंबर क्या है? थ्री हंड्रेड सेवनटीन। तो ये नंबर क्या हो गया? छोटा हो गया। तो यहाँ जो भी हम नंबर लेते हैं वो कैसा होना चाहिए? इस नंबर से बड़ा होना चाहिए। तो अब हम क्या लेंगे, हम थ्री डिजिट की जगह कितना डिजिट लेंगे? फोर डिजिट नंबर लेंगे, ठीक है। अब हमें देखना है कि थ्री से थ्री वन डबल सेवन। अब एक बात बताओ, <clears throat> अगर हम इसकी इंटू टेन से करते हैं तो आपको पता है कि हम किसी भी नंबर की इंटू अगर टेन से करते हैं तो हमें क्या मिलता है? उसी नंबर के आगे एक ज़ीरो लग जाता है। तो कितना हो जाएगा? Three thousand two hundred twenty. तो मतलब इससे ज़्यादा होगा, ठीक है? तो हमें क्या लेना है? इससे कम लेना है, थ्री वन डबल सेवन से ना। तो हम क्या करेंगे? थ्री ट्वेंटी टू की इंटू किससे करेंगे? नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब हम जो हमारा रफ कॉलम होगा, आपको एक साइड में रफ कॉलम बनाना है और वहाँ पे मल्टीप्लाई करना है। तो three twenty two into nine, nine two जा एटीन कैरी वन, नाइन टू जा एटीन और one nineteen carry one, nine three जा ट्वेंटी सेवन और वन ट्वेंटी एट। अब ये देखो हमें कितना नंबर चाहिए था, three thirty one seven seven, जबकि यहाँ पर क्या है टू एट नाइन एट। तो ये नंबर क्या है बड़ा और ये नंबर है छोटा, तो हम इसको लिख सकते हैं क्योंकि अगर हम टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आता है थ्री डबल टू ज़ीरो, तो ये नंबर क्या हो जाएगा बड़ा। तो हम एक स्टेप पीछे गए तो हमने नाइन से मल्टीप्लाई किया, तो अब क्या हो जाएगा नाइन से जब हमने किया तो हमें मिला टू एट नाइन एट। अब हम क्या करते हैं इस स्टेप में, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होता है हमारा सब्ट्रैक्ट करना, ठीक है। <clears throat> सब्ट्रैक्शन को मैं दूसरे पेन से आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो सेवन से तो एट जाएगा नहीं, तो आप क्या करेंगे, आप इससे हेल्प लोगे तो सेवनटीन बच जाएगा। सेवनटीन में से एट गया कितना आ जाएगा बच्चे नाइन, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बच गया सिक्स, सिक्स से नाइन नहीं जाएगा, इससे हेल्प लेगा तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन में से नाइन गया तो कितना आ जाएगा सेवन। यहाँ पे कितना हो गया बेटा टेन, ठीक है ना। अब टेन जीरो हो गया तो जीरो तो नहीं जाएगा, इससे हेल्प लेगा तो टेन में से एट गया कितना आ गया टू, और यहाँ पे क्या बच गया टू, तो टू में से टू गया तो जीरो, ठीक है। ये हमारे पास आ गया two seven nine. Next number क्या दिख रहा है वन, अब इसको उतार लो टू सेवन नाइन वन। अब ये देखो ये क्या है टू एट नाइन एट, मतलब इसके आसपास ही कोई नंबर आएगा, राइट। तो हम कितने से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, नाइन से पहले क्या आता है एट, तो अब हम थ्री ट्वेंटी टू की इंटू किससे कर रहे हैं एट से, एट टू जा सिक्सटीन, एट टू जा सिक्सटीन और वन <clears throat> सेवनटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव। अब ये देखो जब हम नाइन से मल्टीप्लाई करते हैं तो two nine two eight nine eight आता है, जब एट से मल्टीप्लाई करते हैं तो two thousand five hundred seventy six आता है। तो कौन सा नंबर लेंगे ये, कितने टाइम्स गया है एट टाइम्स, तो हम यहाँ पे लिखेंगे एट और यहाँ पे क्या लिखेंगे टू फाइव सेवन सिक्स। अब हम क्या करेंगे बच्चे, सब्ट्रैक्ट करेंगे ना, तो इलेवन में से सिक्स को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव, एट में से सेवन तो वन, सेवन में से फाइव गया तो टू, तो टू हंड्रेड फिफ्टीन आ गया। इसके बाद हम क्या, हमारा नेक्स्ट नंबर क्या है सेवन, तो टू वन फाइव सेवन। अब हमने एट से किया तो कितना आया था टू फाइव सेवन सिक्स। अब हम किससे कर सकते हैं, सेवन से कर सकते हैं या सिक्स से करते हैं, ठीक है। Three twenty two into six, six two जा ट्वेल्व, सिक्स टू जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, सिक्स थ्री जा एटीन और वन नाइनटीन, तो ये तो नाइनटीन थर्टी टू आ रहा है, ठीक है। तो अब हमने <clears throat> क्या किया, थ्री ट्वेंटी टू की इंटू सेवन से भी कर ली, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन और वन फिफ्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू। तो ये नंबर क्या है बच्चे? ज़्यादा और ये नंबर कम। तो हम किससे करेंगे? सिक्स से करेंगे। सिक्स से करा तो कितना आ गया बेटा? वन नाइन थ्री टू। अब हम क्या करेंगे? सब्ट्रैक्ट। सेवन में से टू सब्ट्रैक्ट किया, कितना आ जाएगा? फाइव। फाइव में से थ्री टू, इलेवन में से नाइन टू, वन में से वन गया ज़ीरो। अब क्या उतारेंगे बेटा? फोर। क्या हमारा टू टू फाइव फोर कहीं पे आया है? यस। कितने टाइम्स में? सेवन टाइम्स में, ठीक है। तो अब हमें सीधा किससे मल्टीप्लाई करना था? सेवन से, और हमारा ये कैंसिल हो जाता है two two five four. Answer कितना आया बच्चे? Nine thousand eight hundred sixty seven. इसका मतलब हमारी जो इतनी सारी पेंसिल हैं उसको कितने पैकेट चाहिए होंगे? Nine thousand eight hundred sixty seven. तो हमारा आंसर आ गया nine thousand eight hundred sixty seven. Okay, ठीक है, ये आपका पूरा आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्ड। ठीक है, अब इसके बाद आपको क्या करना है, क्वेश्चन नंबर फोर भी आपको अपने आप ट्राई करना है होमवर्क। ठीक है, तो मैं आज की क्लास यहीं पे ओवर कर रही हूँ। ठीक है, ओके बाय।